का सोचने जा रहे हो तो पहले ये पूछे पीआर कैसे होगी, कितने टाइम में होगी, आप ये कोर्स क्यों सजेस्ट करो, क्रॉस क्वेश्चनिंग मेरा मतलब। अगर आपको सबका आंसर मिल गया गुड।
फाइनल एडवाइस क्या है आपकी लोगों के लिए जो अभी आ रहे हैं पीछे से और जो यहाँ पे मौजूद हैं इस वक्त?
मुझे पता नहीं आप लोगों को पता है नहीं, पर आपकी बी टेक की जो स्किल असेसमेंट हो सकती है, एक्सपीरियंस हो ना हो, बिना एक्सपीरियंस के हो जाती है।
क्योंकि जो पढ़ाई करता है बंदा उसमें काम नहीं करता, उसके बाद उसका रास्ता खो जाता है, वो अपने रास्ते पे जा नहीं पाता।
बिल्कुल बिल्कुल।
जब वो
लाइसेंस की पहले मैं बता देता हूँ, लाइसेंस लेते कैसे हैं। एक तो होता है graduate diploma of migration industry को रहेगी, वो कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री उनके लिए टॉप है, इवन के हेल्थ सेक्टर से ऊपर भी।
इंटरनेट पे बाढ़ आई हुई थी, स्टडी वीज़ा डालो फटाफट, जल्दी से जल्दी वीज़ा ख़त्म हो रहा है, ये करो वो करो, है ना।
हाँ जी। हाँ जी।
एक इंडिया में तो ऑलरेडी लोगों ने एडवर्टीजमेंट चला दिया है, भाई 482 वीज़ा हम दे रहे हैं, जबकि ऐसा कुछ नहीं है।
हाँ जी। हम
All hi everyone, welcome to IMMICAST, this is Vikram और आज मेरे साथ शो में मौजूद हैं मिस्टर अमित सक्सेस immigration से। और पहले तो मैं इनका धन्यवाद करना चाहता हूँ बहुत बहुत हमारे शो में आने के लिए। इन्होंने अपना कीमती टाइम निकाला है और क्योंकि ये ऑलरेडी टिकटॉक पे इतने बिजी रहते हैं <laughs> सोशल मीडिया पे थोड़ा सा टाइम हमारे लिए भी निकाल करके आए हैं, तो welcome Amit ji.
thank you ji, thank you so much for the beautiful introduction. पहली बात तो आपने बोला कि हम आपके लिए टाइम निकाल के आए हैं। पहले मैं ये बोलना चाहूँगा कि thank you कि आपने हमें इनवाइट किया, हमें ये and I wish you the good luck कि भैया आपने ये स्टार्ट किया, तो सो let's see कैसे जाता है। तो I wish you the good luck again.
Thank you sir. तो चलिए जल्दी से शो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम आपके बैकग्राउंड के बारे में जानना चाहते हैं।
ठीक है जी,
तो आप कहाँ से हैं, मतलब कहाँ से आपकी जर्नी शुरू हुई है, कब आपने आने का डिसाइड किया Australia में, मतलब how all these things happen.
ठीक है जी। देखिए पहले बात तो मैं मैं हूँ पंजाब से।
जी।
मैं लगता नहीं काफ़ी लोग बोल देते हैं, पर मैं हूँ एक्चुअली पंजाब से हूँ।
जी।
और मेरी जो जर्नी स्टार्ट हुई है 2015 में, मैं 25 दिसंबर 2015 को Australia में मैं लैंड कर गया था।
जी।
तो 2016 में मेरी स्टडी स्टार्ट हुई थी। तो मैं आया था एल कोर्स में, बेसिकली आया था जो इंग्लिश कोर्स जिसको बोल देते हैं।
जी।
उस टाइम पे ईजी था वीज़ा लेना, पर आज के टाइम में थोड़ी चीज़ें डिफरेंट हो चुकी हैं। तो उसके बाद हमने जो स्टार्ट जर्नी हुई कि मैं यहाँ पे क्यों आया, क्योंकि मेरे एक कज़न मामू हैं, वो यहाँ पे पहले आए थे, तो उनकी वजह से हमें, मैं तब बैचलर्स के लास्ट सेमेस्टर में था, तो हमें पता नहीं था हमने क्या करना है।
जी। जी, जी।
तो जब वो यहाँ पे आए तो हमारे लिए एक एक पाथ भी खुल गया कि भाई हाँ कोई है एक्चुअली में, एक होता ना हौसला हो जाता है।
जी, जी।
तो वो यहाँ पे आए, तो फिर उसके बाद हमने पी टी आई अपना तैयार किया, तो क्लियर हो गया सारा कुछ, वीज़ा भी लग गया। तो उसके बाद हम उनके पास ही यहाँ पे आए। तो ऐसे मेरी यहाँ की जो इंडिया से Australia की जर्नी ऐसे स्टार्ट हुई। मतलब बेसिकली हमारा कोई प्री प्लान नहीं था ऐसा।
नहीं था, मतलब मामू की वजह से आपके भी मतलब एक डोर और खुल गया आगे निकलने का, तो आप यहाँ पे आ गए।
हाँ डेफिनेटली डेफिनेटली डेफिनेटली। हाँ, उनको मैं आज मतलब ये thank you बोलना चाहता हूँ अगर वो इस पॉडकास्ट को देखेंगे, पर मैं इनको thank you बोलना चाहता हूँ कि उनकी वजह से हम यहाँ पे बैठे हैं।
<laughs> डेफिनेटली। जी, जी, जी सर।
हाँ जी।
तो सर अब हम बात करेंगे आपकी प्रोफेशनल जर्नी के बारे में। ये आपकी प्रोफेशनल जर्नी कहाँ से शुरू हुई, कैसे आप इंस्पायर हुए भाई आपको इसी लाइन में काम करने हैं?
ठीक है जी। देखो मैं जो मेरी देखो पहली बात तो मेरी पीआर ग्रांट हुई 2020 मार्च में, मैं बताना चाह रहा हूँ।
जी।
द रीज़न बीइंग क्योंकि ना पीआर के बाद जॉब्स काफ़ी आपको मिलनी ईजी हो जाती हैं, जहाँ पे आपको वर्क राइट्स की प्रॉब्लम आती है।
जी।
तो मैंने 2017 में अपनी स्टडी ख़त्म की, उसके बाद मैं फिर वर्क वीज़ा पे गया, पीआर की प्रिपरेशन सारा कुछ किया।
जी।
तो मेरे को जॉब मिली 2019 में, आईटी की जॉब मिली। मैं उससे पहले उबर करता था फुल टाइम।
ओके।
तो मेरे को वो जॉब मिली आईटी की, तो उसके बाद कोरोना हिट हुआ, जो सबके लिए एक बहुत बड़ा शौक था कि ये क्या हो गया कि लाइफ चीज़ें ऐसी हो गई हैं।
जी। एकदम से शेक हो गया सब
हाँ डेफिनेटली। तो फिर उस टाइम में मैं जिम भी जाता था, फिर जब सारा कुछ बंद हो गया तो हमारे लिए एक मेंटली प्रेशर हो गया कि भाई क्या हो गया, लिटरली हमारे पास कुछ नहीं था।
जी। डेफिनेटली।
तो फिर उस टाइम पे मेरे को ये चीज़ सीखने को मिली। देखो पीआर के बाद मोस्टली मेजोरिटी बच्चे मैं बोलना चाहूँगा कि वो चाहते हैं कि हम अपना ही कुछ करें, क्योंकि हर बंदा जॉब लाइफ टाइम के लिए नहीं करना चाहता अनलेस कि बहुत अच्छी जॉब ना हो।
जी।
तो मेरा भी सेम ही चीज़ थी। तो फिर मैंने सोचा यार कोई ऐसी जॉब जब बिजनेस ऐसा स्टार्ट करना जिसमें खुद की स्किल यूज़ हो और पैसा कम लगे, दिमाग या माइंड ज़्यादा लगे, जिसमें क्या आप आप खुद की इनपुट ज़्यादा दे सको।
जी। जी।
हमें रेस्टोरेंट्स के ऑफ़र काफ़ी आए थे, पर अगेन उसमें हमारे पास कोई ऐसी स्किल नहीं थी। तो फिर मैंने मेरे पास दो ऑप्शन थे, या तो ये एजुकेशन माइग्रेशन इंडस्ट्री या फिर एक रियल एस्टेट की इंडस्ट्री।
जी। जी।
एजुकेशन माइग्रेशन में ये है कि आपके पास लैपटॉप हो ना, आप कहीं से बैठ के काम कर सकते हो। रियल एस्टेट की सिर्फ एक प्रॉब्लम है कि आपको फिजिकली जाके बच्चे को या क्लाइंट को दिखाना पड़ता है, तो वो चीज़ें ऐसी थी।
क्लाइंट को दिखाना पड़ता है।
तो फिर मैंने आईटी के साथ साथ जॉब कर रहा था, वहीं से मैंने लाइसेंस, मैं सिक्योरिटी की जॉब भी करता था उस टाइम।
जी, जी।
तो फिर उस टाइम मैंने एजुकेशन का लाइसेंस लिया, फिर उसके साथ मैंने माइग्रेशन में एनरोल किया। तो माइग्रेशन में एनरोल का प्रॉब्लम ये था कि स्टडी के साथ आप जॉब नहीं कर सकते, बिकॉज़ बहुत टफ स्टडी है लॉ की, बिकॉज़ कोई बैकग्राउंड ना होना, मेरा आईटी से बैकग्राउंड था, मास्टर ऑफ आईटी मैंने की, तो उसकी वजह से मेरा काफ़ी वो चीज़ें हार्ड रही, तो उसकी वजह से फिर मुझे जॉब छोड़नी पड़ी।
जी। जी।
तो ये और मैंने ये फुल टाइम कैरी ऑन किया। अभी फिर मेरा लाइसेंस लास्ट ईयर।
आ गया आपका।
हाँ जी।
चलो जी, कांग्रेचुलेशन sir.
Thank you sir, thank you.
आपका कंट्रीब्यूशन बहुत है immigration इंडस्ट्री में हम देखते हैं काफ़ी।
Thank you, thank you sir.
तो काफ़ी और जॉब्स भी करी हैं आपने, ठीक है ना? मतलब सिक्योरिटी के तो नॉर्मल जॉब होगी लगा लो, है ना? सिक्योरिटी, ऊबर या कुछ और।
हाँ जी।
इसके अलावा कुछ और जॉब्स जो एक्सपीरियंस रहा आपका एज़ ए इमिग्रेंट?
सर और जॉब्स देखो बेसिकली आई थिंक सारे बंदे करते हैं, तो मैंने भी की है, कोई ऐसा कुछ नहीं था।
जी।
पर जो आ, मैं बोलूँगा जैसे मैं एयरपोर्ट पे आया, अगले दिन ही मैं जॉब पे चला गया उसी एयरपोर्ट पे क्लीनिंग करने के लिए।
हुँ, हुँ।
तो वो थोड़ा सा मेरे लिए शॉकिंग इसलिए था क्योंकि हमने कभी इंडिया में जॉब नहीं की, थोड़ा सा मुझे लगा।
जी।
फिर हमने और जॉब्स की, मैकडोनल्ड की क्लीनिंग की, दूसरी क्लीनिंग की, सुबह पाँच बजे उठ के वाले जॉब भी की। मैं वैसे प्रेफर नहीं करता सुबह जल्दी उठना, पर मेरे को वो करनी पड़ी, मजबूरी ऐसी चीज़ हो जाती है।
जी, जी। जी।
तो काफ़ी ऐसी चीज़ें हम बड़े रेस्टोरेंट में बर्तन भी धोए, वहाँ पे वहाँ पे प्रॉब्लम बहुत है बर्तन धोने की, वो सो मैनी कंटेनर्स बहुत। तो हमने वो जॉब छोड़ के लास्ट में जो मेरे को फिट आई जॉब वो आई डिलीवरी की।
जी, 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 जी। अच्छा, अच्छा।
तो फिर मैं वो करता रहा, तो पढ़ता रहा उसी टाइम सारा कुछ।
डिलीवरी जॉब करते हैं। जी सर। तो आपने over the years immigration policies में बहुत सारे चेंजेस देखे हैं काफ़ी टाइम से क्योंकि एक एज़ ए इमिग्रेंट बंदे का बिल्कुल फोकस रहता है भाई ये रूल चेंज हो रहा है, मेरे पे इसका क्या इफ़ेक्ट पड़ने वाला है।
हाँ जी।
तो इतने जो चेंजेस आपने देखे हैं और अभी जो रिसेंटली चेंज हुआ है, आज ही मतलब कल रात को इफ़ेक्ट हुए हैं, फर्स्ट ऑफ जुलाई आज। तो ये जो सारे चेंजेस होने जा रहे हैं, इसका क्या इम्पैक्ट पड़ेगा इमिग्रेंट पे, इंटरनेशनल स्टूडेंट पे या और जो बच्चे वीज़ा पाना चाहते हैं Australia का?
हाँ जी, हाँ जी। हम्म। देखो जो ये क्वेश्चन है ना मैं दो तरीके से जवाब दूंगा आपको। एक तो एज ए जो मैं स्टूडेंट था, जो मेरे को इम्पैक्ट हुआ था जब वहाँ पे पॉलिसी चेंज हुई थी, मैं 2018 में कैनबरा मूव हुआ पीआर के लिए।
जी। जी। जी।
तो छः महीने बाद रूल्स काफ़ी टफ हो गए थे हमारे लिए वहाँ पे, तो मैं काफ़ी उस चीज़ पे डिप्रेस रहा, चीज़ें काफ़ी चेंज, तो मैं उस चीज़ से गुजर चुका हूँ।
जी।
अब दूसरी बात बताना चाहता हूँ एज ए migration agent, जो एज ए migration agent मैं देख रहा हूँ चेंजेस काफ़ी आ रही हैं। देखो चेंजेस ऐसी चीज़ है वो आएंगी, वो आती ही रहेंगी, आएंगी जाएंगी। आपने देखना है कि आप उस सिचुएशन में क्या करते हो वो ज़्यादा मैटर करता है। तो मैं देखता हूँ जो काफ़ी बच्चे इस चीज़ को लेकर डिप्रेस्ड होते हैं, स्ट्रेस में आ जाते हैं एकदम से, क्योंकि हम ह्यूमन ही हैं, सारा नॉर्मल ही एक ह्यूमन नेचर है, तो ये एक बहुत नॉर्मल है।
जी। जी।
पर उस टाइम में राइट डिसीजन लेना, राइट टाइम पे लेना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है।
जी।
जैसे आज काफ़ी चेंजेस आई हैं, सबसे बड़ी चेंज आई कि स्टूडेंट वीज़ा की फ़ीस बढ़ा के सोलह सौ डॉलर कर दिया सात सौ दस डॉलर से, विच इज़ ह्यूज चेंज के डबल से भी ज़्यादा।
जी। बहुत बड़ा चेंज हो गया सर ये, काफ़ी इफेक्ट पड़ेगा बच्चों पे जो यहाँ पे अप्लाई कर रहे हैं ऑन शोर।
हाँ जी, हाँ जी। डेफिनेटली डेफिनेटली सर, डेफिनेटली।
तो ये सेकंड टाइम वीज़ा पे चेंजेस हुए हैं या फिर फर्स्ट टाइम पे? पहले कैसे था, आप first time study visa apply करते हैं तो उसकी फ़ीस अलग थी, सेकंड करते हैं उसकी अलग थी, तो अब इसमें क्या सिनेरियो रहेगा?
हम्म। वो बेसिकली जो ये फ़ीस है ना सोलह सौ डॉलर, ये मैटर नहीं करती ऑन शोर ऑफ शोर दोनों के लिए।
जी।
अगर आपने पहले ऑन शोर स्टूडेंट वीज़ा आपने डाला है और दूसरे टाइम डाल रहे हो तो आपको सात सौ डॉलर टेम्प्रेरी एप्लीकेशन चार्ज लगते हैं। तो seven hundred dollar plus sixteen hundred dollar, twenty three hundred dollar आपके बनते हैं।
जी।
ये स्पेशली उनको इम्पैक्ट करेगा जो फोर ज़ीरो एट से स्टडी वीज़ा डालेंगे, उनको ट्वेंटी थ्री हंड्रेड डॉलर पे करना पड़ेगा, सोलह सौ डॉलर नहीं पे करना पड़ेगा।
स्टडी वीज़ा पे जाना चाहिए।
तो ये एक सिंगल एप्लीकेंट की एक फ़ीस रहेगी।
ये काफ़ी भारी पड़ेगा, काफ़ी भारी पड़ने वाला है जी ये।
डेफिनेटली काफ़ियों को काफ़ी भारी पड़ने वाला है, डेफिनेटली।
<laughs> जी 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 ठीक है सर। तो अभी हम बात करेंगे आज के जो चेंजेस हुए हैं, आज से जो चेंजेस होने जा रहे हैं, तो आप थोड़ा ब्रीफ में हम बता, हमें बताएं कि ये जो चेंजेस हुए हैं ये क्या-क्या चेंजेस हैं और किस-किस को इफेक्ट करने वाले हैं और किस-किस वीज़ा को लेकर के ये चेंजेस हुए हैं सर?
हाँ जी, ठीक है जी, ठीक है।
जी।
देखिए जो जैसे लास्ट ईयर उन्होंने एक माइग्रेशन स्ट्रेटजी जो डिपार्टमेंट ने एक अनाउंस की थी, उसमें बोला था कि चेंजेस आएंगी अर्ली मार्च में, अर्ली 2024 में भी आएगी, मिड में भी आएगी और ये लेट में भी आएगी।
जी।
तो जो अभी चेंजेस आ रही हैं ये है मिड वाली, फर्स्ट ऑफ जुलाई से।
जी।
तो बेसिकली जो मैं आपको रफ आइडिया दे देता हूँ, एक तो एक फोर एट फाइव की जो एज की रिक्वायरमेंट है उसको थर्टी फाइव कर दिया गया है, पचास से कम करके। इंग्लिश की रिक्वायरमेंट्स को चेंज कर दिया गया है, वो कर दिया गया था ट्वेंटी थर्ड ऑफ मार्च दो हज़ार चौबीस को ही चेंज कर दिया गया था। काफ़ी अच्छी न्यूज़ भी आई है, काफ़ी बैड न्यूज़ भी है। एक जो सबसे एक चीज़ और है जो मैंने पहले बोला कि स्टूडेंट वीज़ा की फ़ीस बढ़ा दी है। हर वीज़ा की एक जुलाई को बढ़ती है, पर स्टूडेंट वीज़ा की ऐसी फ़ीस है जो डबल से भी ज़्यादा बढ़ी है, तो एक बहुत बड़ा इंपैक्ट है उस चीज़ को लेके।
जी। जी।
प्लस जो वीज़ा होपिंग थी उसको भी बंद कर दिया कि सब क्लास अगर आपके पास टूरिस्ट वीज़ा है या फोर एट फाइव है उससे आप ऑन शोर स्टूडेंट वीज़ा नहीं डाल सकते।
जी। जी सर।
एक बहुत बड़ा शौक है काफ़ी लोगों के लिए। उसके बाद जो आया एक वर्किंग एंड हॉलीडे वीज़ा, ये अभी इंडिया के लिए अनाउंस होंगे, पर जो फिलिपिन है उसको फिलिपिन रिपब्लिक ऑफ फिलीपींस उसको ऐड ऑलरेडी कर दिया एक जुलाई से, तो they can apply the work and holiday visa.
जी। Okay.
और जो ये एक वर्क एंड हॉलीडेज यूके के लिए काफ़ी कंसेशन आए हैं, जो और ऊपर से आया फोर एट टू के लिए, जो सबसे ज़्यादा कॉमन है, जो टिस्मत है, जो आपको सैलरी दिखानी पड़ती है, वो सेवेंटी थाउजेंड से बढ़ा के seventy three thousand one hundred fifty उसको कर दिया गया है।
जी। जी। जी।
अगर एक जुलाई से आप नॉमिनेशन डाल रहे हो तो ये चीज़ ध्यान में आपने रखने वाली है। तो ये बेसिक एक जो मेजर चेंजेस ये आई हैं, अभी और चेंजेस आने वाली हैं इन वीज़ास को लेके।
जी। अभी 482 का तो सिनेरियो क्लियर नहीं हुआ है, उसमें होगा क्या? एक्सपीरियंस का तो बोल रहे हैं, जैसे आपकी वीडियो देखी थी मैंने, तो एक्सपीरियंस एक साल कर दिया गया या फिर होने वाला है वो?
देखिए, जो एक्सपीरियंस है फोर एट टू का, वो twenty third of March sorry twenty third of November 2024 से चेंज हो जाएगा। दो साल की जगह एक साल फुल टाइम रहेगा, जब पार्ट टाइम इक्विवेलेंट रहेगा।
जी, जी, जी। जी।
उसके साथ ही जो दूसरी चेंजेस आएगी फोर एट टू में, वो आएंगी कि उसकी स्ट्रीम्स आएंगी, उनकी तीन स्ट्रीम्स आएंगी जो कि सैलरी के ऊपर बेस्ड होंगी।
जी। बेस्ट।
जो आज की डेट में उन्होंने बताया वो ये है कि ज़ीरो टू सेवेंटी थाउजेंड का एक वीज़ा रहेगा, सेवेंटी थाउजेंड से वन थर्टी फाइव के का सेकंड स्ट्रीम रहेगी, वन थर्टी फाइव के से अगर आप ऊपर कमा रहे हो तो एक थर्ड स्ट्रीम रहेगी।
जी। जी।
एक इसको लेके काफ़ी चर्चा चल रही है कि एम्प्लॉयर स्पॉन्सर से शेफ़ को रिमूव कर दिया, जिसको सी एस ओ लिस्ट बोल देते हैं, ड्राफ्ट्स लिस्ट है, वो एक ड्राफ्ट्स लिस्ट है, मैंने प्रॉपर वीडियो भी बनाई है इस चीज़ को लेके, पर मैं ये बोलना चाह रहा हूँ उस पर अभी कोई ट्रस्ट ना करे, ऑफिशियली कंफर्मेशन कोई नहीं आई, उसको छः पड़ाव से निकलना पड़ेगा फाइनल होने के लिए, तो ये चीज़ आपने ध्यान में रखनी है।
जी, जी, काफ़ी चर्चा है इस पर।
अभी जो भी आप सुन रहे हो, जब तक ऑफिशियली नहीं है तो आपको विश्वास करने की ज़रूरत नहीं है, जो अभी करंट रूल है उसके ऊपर ही रिलाई रहो, जब आएंगी तब की तब देखेंगे। ये मेरी मेरी सोच है।
जी, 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 आपकी ओपिनियन।
हाँ जी,
ठीक है सर। तो जो अभी जो 482 वीज़ा का जो प्रोसेस है, सपोज़ करिए जो बच्चे इसको अप्लाई करना चाहते हैं, कितने महीने लगते हैं इसमें? फोर मतलब 482 का जो फाइलिंग रेडी होने में अगर एम्प्लॉयर मिल भी जाए तो वो कितने टाइम का प्रोसेस है सर?
ठीक है, ठीक है जी। फोर ए टू का देखिए बेसिकली ना ये चीज़ें ना काफ़ी मैटर करती है, ऑक्यूपेशन टू ऑक्यूपेशन भी ऐसे कोई काफ़ी ऑक्यूपेशन को प्रायोरिटी में कंसिडर किया जाता है।
जी।
हमने देख रहे हैं कि नॉमिनेशन जो शेफ़ की हो रही है वो जल्दी अप्रूव हो रही है, एक आधे दिन में अप्रूव हो रही है।
जी।
जो बेसिकली जो प्रोसेस होता है फोर ए टू का वो होता है एक स्पॉन्सरशिप, सेकंड होता है नॉमिनेशन, थर्ड होता वीज़ा।
जी।
तो ये चीज़ों को जो प्रोसेस बेसिकली आप लगा के चलो तीन से चार महीने तो मिनिमम से मिनिमम लग ही जाते हैं।
लग जाता है।
बहुत रेयर ऑक्यूपेशन होते हैं जिसमें ना शेफ़ जिसमें बहुत जल्दी आ रहा है। तो प्लस ओवरऑल क्या आपकी जो बैकग्राउंड है कितना किस तरह का और कंपनी जो स्पॉन्सर कर रही है उसका क्या चीज़ें, तो ये चीज़ें मैटर करती हैं, पर एक एवरेज की टाइम की आप बात कर सकते हो।
जी, जी। मतलब उसकी हिस्ट्री क्या है? जी, जी। तो अभी जो बच्चे सपोज़ करिए जीआरपी कर रहे हैं, स्किल असेसमेंट के पास हैं या फिर स्किल असेसमेंट कर लिया उन्होंने और अब वो 482 वीज़ा पे जाना चाहते हैं और सपोज़ कीजिए 8 9 10 महीने का उनके पास वीज़ा पड़ा है, तो वो कौन सी प्रिपरेशन करें, क्या करें अभी 482 पे जाने के लिए?
हाँ जी। हाँ,
अभी सपोज़ कीजिए उनको एम्प्लॉयर मिल गया, लेकिन अभी तक तो एक साल वाला एक्सपीरियंस अभी इम्प्लीमेंट नहीं हुआ है, वो होने वाला है, तो what what should they do now, like what step they should take?
हम्म, हाँ जी। हम्म, जैसे आपने बोला कि जॉब रेडी कर लिया है या कर रहे हैं, आठ दस महीने का वीज़ा उनका पड़ा है, जो चेंजेस आएंगी ट्वेंटी थर्ड ऑफ नवंबर दो हज़ार चौबीस से आएंगी, ठीक है जी।
जी। जी। जी, बिल्कुल।
देखिए आपका अगर आठ से दस महीने का वीज़ा पड़ा है तो इसका मतलब जो वीज़ा है नेक्स्ट ईयर ही एक्सपायर होगा, ठीक है।
जी।
अगर आपने जॉब रेडी कर लिया है तो मतलब आपके पास एक्सपीरियंस है, तो तेईस नवंबर के बाद आप डाल सकते हो वीज़ा।
स्पॉन्सरशिप और नॉमिनेशन पहले डाल सकते हो, वीज़ा ट्वेंटी थर्ड ऑफ़ नवंबर के बाद आप डाल सकते हो। फॉर एग्जांपल कि आपका वीज़ा एक्सपायर हो रहा है ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ़ नवंबर को, रूल चेंज होंगे ट्वेंटी थर्ड को, वीज़ा आप ट्वेंटी फोर्थ को भी डाल सकते हो अगर आपने पहले चीज़ें सारी प्रिपेयर की हैं। दूसरी चीज़ कि जॉब रेडी कंपलसरी नहीं है फोर एट टू के लिए, अगर आपने नहीं भी किया हुआ मैटर नहीं करता, अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो चलेगा। अभी जो आपने पूछा कि आठ से दस महीने पड़े हैं तो वो क्या करे, देखिए वो डिपेंड करता है कि बंदे का बैकग्राउंड किस चीज़ का है, क्या उन्होंने पहले किया है, क्या चीज़ का एक्सपीरियंस है क्या नहीं है।
जी। जी।
तो उसका एक सिंपल आंसर मैं बोलूँ कि नहीं है, क्योंकि ओवरऑल जो बैकग्राउंड है या हिस्ट्री है बच्चे की वो मैटर करती है। कई बार ओवरसीज़ एक्सपीरियंस होता है और उनको पता नहीं होता दे कैन काउंट और दे कैन यूज़, तो ये चीज़ें वेरी करेंगी।
हाँ जी। ऑलराइट।
पर जो आपने पूछा कि जॉब रेडी के लिए या ट्रेड के लिए, तो वो ये मैं आपको बोलना चाहूँगा।
हाँ जी।
हाँ, लास्टली अगर आपके पास एम्प्लॉयर नहीं है तो ट्राई करो कि एम्प्लॉयर को ढूंढने की कोशिश करो।
ढूँढने की कोशिश करें।
हाँ जी।
ठीक है सर, तो अभी जो चेंजेस होने वाले हैं, तो मार्केट में आपको पता ही है वर्क परमिट को लेके काफ़ी कुछ फैलने वाला है ना?
हाँ जी। हाँ जी।
अभी इंडिया में तो ऑलरेडी लोगों ने एडवर्टाइजमेंट चला दिया है, भाई 482 वीज़ा हम दे रहे हैं, जबकि ऐसा कुछ नहीं है।
हाँ जी। हम्म।
ऑलरेडी जो एलिजिबल बच्चे हैं वो ऑन शोर बैठे हुए हैं, उनको तो एम्प्लॉयर मिल नहीं रहे हैं और इंडिया वाले 482 बेच रहे हैं।
हाँ जी। हम्म। हाँ जी।
इस पे भी थोड़ा सा आप ब्रीफ में बात कीजिए, क्योंकि 482 के नाम पे अभी फ्रॉड होना शुरू होना है, ठीक है ना?
हाँ जी। हम्म।
तो इसके बारे में थोड़ा बताएं, जो बैक होम बैठे हैं इंडिया में, ऑफशोर बच्चे हैं, 482 की एडवर्टीजमेंट देख के अपने डॉक्यूमेंट, पासपोर्ट, पैसे दे रहे हैं, उनका क्या बनेगा?
हम्म। हाँ जी। देखो बेसिकली जैसे ये एक आई थिंक कॉमन सा सिनेरियो है, पता सबको है, बस वही है कि बोलने की बात होती है, पर ये मैं ज़्यादा डीप में नहीं जाऊँगा इस चीज़ के।
जी।
पर देखो गलती बच्चों की भी कहीं ना कहीं है, क्योंकि बच्चे बोलते हैं हमें तो वीज़ा चाहिए, हमें मैटर नहीं करता। ये क्वेश्चन हाँ ओवरसीज़ में पूछा जाता है।
जी।
हमारी दो ब्रांचें हैं ओवरसीज़ में, तो ये बहुत कॉमन है वहाँ पे कि वहाँ पे उनकी भी गलती है।
जी, जी, जी।
दूसरी, जब एजेंट फिर बोल देता है कि भाई हम आपका करवा देंगे, तो दे डोंट केयर कि कैसे करवाएंगे, दे डोंट, उनको वीज़ा, आधे बच्चों को वीज़ा भी नहीं पता होता वो कौन सा, हर बच्चे हर वीज़ा को वो वर्क वीज़ा बोल देते हैं, ठीक है।
जी। जी, जी।
तो उनको डिफ्रेंशिएट समझना ज़रूरी है।
हाँ जी।
अभी कई चीज़ें रॉन्ग प्रमोट की जाती हैं इंडिया में। मैं एक वीडियो देख रहा था किसी एजेंट की, काफ़ी उनके व्यूज़ हैं, वो बिजनेस वीज़ा को प्रमोट कर रहे थे ऑस्ट्रेलिया के। पर मैं ये बताना चाहता हूँ कि बिजनेस वीज़ा तो बंद हो चुका है, कि आप कौन सा वीज़ा बेच रहे हो। तो टूरिस्ट वीज़ा में ना एक बिजनेस स्ट्रीम होती है, उसको भी बिजनेस वीज़ा कह के बेचा जा रहा है।
ओके। बिजनेस वो अपना विजिटर होती है जो, है ना?
हाँ जी,
उसमें वर्क राइट नहीं होते, मतलब वो भी एक टूरिस्ट ही है।
का डेफिनेटली वो टूरिस्ट है, उसकी स्ट्रीम वो है, तो उसको बिजनेस वीज़ा बोल के बेचा जाता है।
जी।
तो बिजनेस वीज़ा की दो सब क्लासेस होती हैं, one triple eight sorry one double eight and triple eight. एक होता है प्रोविजनल, एक होता है परमानेंट। तो वो दोनों बंद हो चुके हैं न्यू एप्लीकेशंस के लिए। अगर आपको कोई बोल रहा है तो ये क्लियर आपको करना ज़रूरी है कि वो टूरिस्ट वीज़ा की बिजनेस स्ट्रीम को बोल रहा है या कौन से वीज़ा को बोल रहा है, तो ये समझना बहुत ज़रूरी है।
जी। जी, जी।
पर हाँ, अगेन ओवरऑल मैं यही बोलूँगा, बच्चों की भी इसमें गलती है ही। हम मतलब एक हैंड नहीं है, दोनों हाथ काम इकट्ठे कर रहे हैं इस चीज़ में, मैं ये बोलूँ।
जी जी जी। तो अभी एक सवाल हो रहा है इसमें, जो ये बिज़नेस वाला विजिटर वीज़ा है, चेंज ये भी नहीं हो सकता, राइट?
किस चीज़ में?
स्टडी वीज़ा में।
हाँ, स्टडी वीज़ा में कोई भी टूरिस्ट वीज़ा चेंज नहीं हो सकता, डिपार्टमेंट ने क्लियरली इस चीज़ को कर दिया है। ऑन शोर नहीं हो सकता, ये चीज़ ध्यान में रख रहे हैं, चेंज नहीं हो सकता और ऑन शोर चेंज नहीं हो सकता, दोनों डिफरेंट चीज़ें हैं, तो ऑन शोर नहीं हो सकता, इसका आंसर मैं ये दूंगा।
जी। ठीक है सर, तो बैक होम जाके स्टडी वीज़ा डाल सकते हो अगर वीज़ा उनके पास है तो।
हाँ, ऐसे काफ़ी ऑप्शंस हैं डेफिनेटली।
ठीक। तो सर अभी चलिए नेक्स्ट बात पे आते हैं। तीस जून से पहले हमने देखा इंटरनेट पे बाढ़ आई हुई थी, स्टडी वीज़ा डालो फटाफट, जल्दी से जल्दी वीज़ा ख़त्म हो रहा है, ये करो वो करो, है ना?
हाँ जी। हाँ जी।
एक पूरा मतलब एक जो हाइप क्रिएट हो गई थी चारों तरफ, बच्चों में भी था और एजेंट्स में भी था, फटाफट कोई ना कोई ऑप्शन तलाश लो।
हम्म। हाँ जी। हाँ जी।
तो जो इतने सारे स्टडी वीज़ा अभी डले हैं तीस जून तक, सिस्टम भी क्रैश हो गया था immigration का, तो इन बच्चों का क्या होगा?
हाँ जी।
इनको सबको वीज़ा ग्रांट होंगे या सबकी रिफ्यूज़ल आएगी? ये किसी को नहीं पता, डाल सबने दिए हैं।
हाँ जी।
मेरे भी दिमाग में ये सवाल है भाई, मेरे भी आसपास के लोगों ने डाले हैं, तो उनका बनेगा क्या?
देखिए, ये पहली बात तो उनके पास सोल्यूशन था, उन्होंने वो यूज़ कर लिया है, वो चीज़ अच्छी की।
जी। जी।
अभी बात की उसकी आउटकम पॉजिटिव आएगी नेगेटिव आएगी, मैं ये बोलना चाह रहा हूँ पॉजिटिव आए नेगेटिव आए, आपको अपनी पीआर पे फोकस करना, दोनों ही आपके हक में जाने वाली हैं।
जी।
मैं आपको ये चीज़ क्लियर कर दूँ, आपने ऑन शोर वीज़ा डाला है, चाहे वीज़ा आए चाहे नहीं आए, आपके हक में जाने वाली है। मैंने एक प्रॉपर वीडियो चीज़ पे बनाई थी कि डिपार्टमेंट ना जो जेन्युइन स्टूडेंट्स हैं उनका वीज़ा भी रिफ्यूज़ कर रहा है।
जी।
तो अगर आप वीज़ा डाल रहे हो आज की डेट में, सिर्फ यही सोचो कि आप ए ए टी में ही एंड अप होगे। अगर आपका आ गया तो यू आर लकी, अगर नहीं आया तो ए टी में मेजोरिटी ऑफ बच्चों के वहीं पे एंड अप होने के चांसेस ज़्यादा हैं।
जी।
पर अगर वहाँ पे भी होता है, मैंने वही बोला कि आपको फ़र्क नहीं पड़ेगा, आप पीआर को फोकस करें, वो एक ज़रिया है यहाँ पे रहने का।
जी, तो they have bought their time. तो
हाँ, मैं अगर जो काफ़ी जेन्युइन बच्चे में, जैसे मैंने बोला कई जेन्युइन बच्चे हैं, कई नॉन जेन्युइन हैं, कई एक्चुअल में स्टडी करना चाहते हैं, कई स्टडी नहीं करना चाहते, वो सिर्फ टाइम, हर बंदे का अपना अपना रीजंस है।
जी।
पर मैं वही बोल रहा हूँ कि चाहे जेन्युइन है नॉन जेन्युइन है, सबको ही एक तरह का ट्रीट किया जा रहा है, विच इज़ नॉट गुड. पर अगेन उसमें कर कुछ नहीं सकते, वो प्रॉब्लम है।
जी, जी।
सोल्यूशन इज़ कि भाई आप अपने जो गोल है उस पर फोकस रखें, ये चीज़ें चलती रहेंगी पैरेलली, तो मतलब कोई आपको इम्पैक्ट नहीं होने वाला।
तो ज़्यादा डिप्रेस्ड होने की ज़रूरत नहीं है लोगों को, चीज़ें चलती रहेंगी।
Definitely definitely definitely
अपना जो भी एक्सपीरियंस कर रहे हैं, स्टडी कर रहे हैं, उसको फॉलो करें। end of the day दोनों चीज़ें काम आनी है, स्टडी और उनका सेम जॉब का जो एक्सपीरियंस है।
definitely definitely experience. हाँ जी, बिल्कुल बिल्कुल।
जी सर, तो अभी सर एक चीज़ और है, जो फोर एट फाइव पे बच्चे रह गए जिन्होंने स्टडी वीज़ा भी अप्लाई नहीं करा, तो उन लोगों के लिए कोई नई अपॉर्चुनिटीज़ निकल के आएंगी क्या?
हम्म, हम्म।
मतलब उनके लिए जो क्या बचता उनके लिए अगर बात करें तो हम?
देखिए, वो डिपेंड करता है कि उनका वीज़ा कितने टाइम का पड़ा है पहली बात तो, और किस फील्ड में काम कर रहे हैं, एम्प्लॉयर है नहीं है, तो काफ़ी वीज़ास के ऑप्शन होते हैं, जैसे ट्रेनिंग वीज़ा हो गया, Employer sponsor four eight two visa हो गया, फोर नाइन फोर हो गया, डिपेंड हर वीज़ा की अपनी अपनी रिक्वायरमेंट्स हैं, ठीक है।
जी। जी। जी।
तो ऐसे काफ़ी वीज़ाज़ हैं, पर अगेन जैसे आपने पूछा कि उनके लिए क्या ऑप्शन है, ये चीज़ का आंसर इतना सिंपल नहीं होता क्योंकि हमें बैकग्राउंड जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
जी। जी।
ये चीज़ हम्म,
जी, हर सॉरी हर बच्चे का बैकग्राउंड अलग है, वो कर क्या रहा है, उसका फ़ाइल का जो सिनेरियो है वो अलग रहेगा।
हाँ, आपने एक पूछा कि ये सेम रहने वाला है कि नहीं रहने वाला।
जी।
देखिए इस चीज़ का आंसर देना भी मुश्किल है क्योंकि हमें नहीं पता, पर जो एक चीज़ इस चीज़ को चेंजेस जो आ रही हैं उसको इम्पैक्ट कर रही है, जो हमें लगता है कि जो नेक्स्ट ईयर उनकी वोटिंग होने वाली है, तो पॉलिटिक्स कहीं ना कहीं तो इस चीज़ में है नहीं, प्रैक्टिकली अदरवाइज ये चीज़ें पॉसिबल नहीं है लॉन्ग टर्म के लिए।
जी।
ये चीज़ ध्यान में रखें आप।
जी, तो स्टे पॉजिटिव दैट्स इट यही कह सकते हैं उनके लिए।
हाँ, ये स्टे, हाँ देखिए नेगेटिव स्टे करने से पीआर मिलती तो सारे हो जाते, डिप्रेशन में जाने से मिलती तो सब ले लेते, पर वो चीज़ें ऐसे नहीं चलती।
जी। जी, जी।
You have to be practical, आप इमोशनली सोच नहीं सकते अगर आपको इस पाथ पे चलना है।
जी, जी। जी, काफ़ी लंबी जर्नी है सर।
सर,
4-5 साल लग जाते हैं, बच्चे थोड़ा-सा नेगेटिव हो ही जाते हैं और जब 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 रूल चेंज होते हैं तभी मेंटल पीस ख़राब हो जाता है लोगों का।
हम्म, हाँ जी।
कुछ ना कुछ बदलाव आता ही आता है, दिमाग में भी आता है, रूल में तो आता ही है।
नहीं देखो वो ह्यूमन नेचर, देखो कोई भी चीज़ चेंज होगी अगर आ, हमारे लिए कुछ चीज़ें होती हमें भी होता है।
जी।
देखो हमें ह्यूमन है हम, पहला जो अपना एक्सप्रेशन होता है वो यही होता है कि यार क्या हो गया।
जी। जी।
अभी आप बोल रहे हो चार से पाँच साल लगते हैं, अगर मैं बोलूँ अगर चार से पाँच साल में आपको पीआर मिल रही है, यू आर लकी इनफ.
जी।
अभी जिनको ज़्यादा टाइम लगता है उनमें गलती बच्चों की भी है।
जी।
मैं आपको बता दूँ बच्चों की भी गलती है क्योंकि डिसीज़न लेने वाले बच्चे होते हैं, एडवाइस करने वाला जो सामने एक्सपर्ट बैठा वो सिर्फ एडवाइस कर सकता है, डिसीज़न आप खुद लेते हो, जो आपका डिसीज़न है वो डिसाइड करता है कि आपको कौन सी चीज़ कितने टाइम में अचीव होने वाली है।
जी। जी। सही है सर। तो चलिए बात करते हैं स्टेट के जो कोटाज़ हैं अभी।
हाँ जी।
आपकी मैंने रिसेंट वीडियो देखी है वेस्टर्न Australia के ऊपर, तो उसके बारे में थोड़े बात करेंगे, किस किस स्टेट के अभी तक कोटा रिलीज़ हो गए हैं, कौन से रिलीज़ होने हैं और इसका क्या इम्पैक्ट पड़ने वाला है लोगों पे आगे।
हाँ जी। हम्म, हम्म। देखिए जो स्टेट के जो कोटाज हैं अभी वो ऑफिशियली एलोकेशन नहीं हुई, यूजली ये अक्टूबर में होती है।
जी।
तो जो वेस्टर्न Australia ने उन्होंने रिक्वेस्ट की थी स्टेट जो फेडरल गवर्नमेंट है कि भी हमें दस हज़ार सीट्स चाहिए।
जी।
आई थिंक उनके पास last last year around eight thousand के पास सीट्स थी, Last year twenty three hundred ninety five के आसपास थी।
जी। ऑलराइट।
इस ईयर उन्होंने टेन थाउजेंड की रिक्वेस्ट की थी जो उनको मिल चुकी है ऑफिशियली कल। तो मीन्स के पाँच हज़ार जो सीट्स हैं वो है डामा की, ये चीज़ ध्यान में रखें आप। तो पाँच हज़ार हैं स्किल्ड, जनरल स्किल्ड की बात आप कर सकते हो जो स्किल्ड वर्कर्स हैं।
जी।
तो ये चीज़ों में भी डिफरेंस समझे। अब जो बाकी स्टेट्स हैं उनको अभी ऑफिशियली कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, ऑफिशियली तो वेस्टर्न Australia की भी नहीं है, पर उन्होंने अपना अनाउंस किया है।
जी।
तो बाकी स्टेट्स का हमें इस चीज़ का ऑफिशियली कंफर्मेशन की वेट करनी पड़ेगी, यूजली बजट में होता है अक्टूबर में।
ठीक है सर। तो कौन से कौन से ऑक्यूपेशंस हैं जो डामा का बेनिफिट उठा सकते हैं?
जो डामा, देखो डामा एक ऐसी चीज़ है जिसका मतलब बहुत ही ब्यूटीफुल चीज़ है, जो आप कोई भी ऑक्यूपेशन उठा लो उसका बेनिफिट आप ले सकते हो।
जी।
मेरे पास लास्ट वीक आए थे टैक्सी ड्राइवर्स।
जी।
अब टैक्सी ड्राइवर का बच्चा सोच नहीं सकता, डिलीवरी ड्राइवर हो गया, डामा के थ्रू आप वो चीज़ें पॉसिबल हैं, ट्रक ड्राइवर हैं वो चीज़ें पॉसिबल हैं।
जी। ओके। ऑलराइट। जी।
तो ऐसी ऑक्यूपेशंस पॉसिबल हैं जो आप सोच नहीं सकते या जो जनरल स्किल्ड माइग्रेशन में नहीं है। डामा एक पार्ट है लेबर एग्रीमेंट का, तो कुछ भी चीज़ नेगोशिएट हो सकती है उसमें।
जी। तो रिक्वायरमेंट पे डिपेंड करता है। अगर आपके पास एम्प्लॉयर है, उसकी रिक्वायरमेंट है तो उसमें काफ़ी चीज़ें चल सकती हैं।
डामा में देखिए, डामा में ये है तो एम्प्लॉयर स्पॉन्सर वीज़ा ही बेसिकली।
जी।
डामा में एम्प्लॉयर तो आपको चाहिए चाहिए, ये चीज़ आप ध्यान में रखें।
जी।
आ, अभी जो डामा क्या होता है, हर जो स्टेट है ना, आई थिंक चार आठ स्टेट्स हैं ऑलमोस्ट, तो हर का अपना अपना एक डामा है।
जी।
जैसे वेस्टर्न Australia उसके थ्री डामाज हैं खुद के, तो और जो न्यू साउथ वेल्स है उसका है ओराना डामा, और जो मेलबर्न है उसके भी दो हैं।
जी।
तो हर स्टेट के अलग अलग डामाज हैं, हर की अलग अलग रिक्वायरमेंट है, अलग अलग ऑक्यूपेशन लिस्ट है, कंसेशंस भी जो अलग अलग हैं।
जी। जी।
पर जो एज की आपको पीआर मिलती है इसके थ्रू अराउंड फिफ्टी फाइव तक आप ले सकते हो। पीआर के लिए लीजिए, यूजली फोर्टी फाइव पे ख़त्म हो जाती हैं, पर डामा के through you can achieve the PR through up to fifty five years old.
जी। ये अच्छा है काफ़ी क्योंकि एज का बड़ा मैटर पड़ता है।
हाँ डेफिनेटली सर, डेफिनेटली।
जी, तो अभी जैसे आपकी वीडियो मैंने देखी कल, है ना? दस हज़ार सीटों का एलोकेशन वो आपने बताया। तो अब लोग सोचेंगे हम फटाफट से वेस्टर्न Australia मूव हो जाएं।
हाँ जी,
अब जो अब मूव हो रहे हैं या फिर जो पहले रह रहे हैं, किसको प्रायोरिटी मिलेगी?
देखिए वेस्टर्न Australia की जो priority last to last year थी वो थी सबके लिए सेम थी, चाहे आप दूसरी स्टेट में हो चाहे वेस्टर्न Australia में हो।
जी। जी।
लास्ट ईयर उन्होंने प्रायोरिटी स्टार्ट किया है जो वेस्टर्न Australia में रह रहे हैं, चेंज कर दी थी उन्होंने, क्योंकि कंपटीशन इज़ देयर ना, डिमांड एंड सप्लाई की बात है, प्रैक्टिकली बात करें तो इस ईयर की हमें वेट करनी पड़ेगी कि किस तरीके से वो करेंगे।
जी। डेफिनेटली। जी, जी, जी।
मोस्टली रहेगा सेम कि उनके जो वहाँ पे रह रहे हैं उनको पहली प्रायोरिटी दी जाएगी, वो जैसे वो चीज़ों को कंसिडर करना चाह रहे हैं। और प्रायोरिटी जो मेन रहेगी कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री को रहेगी, वो कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री उनके लिए टॉप है, इवन के हेल्थ सेक्टर से ऊपर भी।
राइट।
अभी वो एक चीज़ हमने अभी मैं न्यूज़ पढ़ रहा था कि वो हाउसिंग, अगर आप दूसरी स्टेट से इन्वेस्टमेंट कर रहे हो था, दे दे विल लिमिट कि आप कितने घर खरीद सकते हो, तो मतलब कि वो चाहते हैं कि जो लोग वहाँ पे रह रहे हैं उनको पहली प्रायोरिटी मिले।
ओके। जी।
ये चीज़ें दोनों इंटरकनेक्टेड हैं, housing industry and PR in construction industry, ये चीज़ें।
जी। ठीक है सर। तो अभी चलते हैं हम थोड़ा एप्लीकेंट्स की ओर। तो आपने बहुत सारे एप्लीकेंट्स के साथ डील किया है ऑलरेडी और कर भी रहे हैं।
हाँ जी,
तो क्या कॉमन मिस्टेक्स हैं जो एप्लीकेंट्स करते हैं और जो उन्हें नहीं करनी चाहिए? क्या एडवाइस आपके उनके बारे में?
देखो मैं जो कॉमन मिस्टेक्स बच्चे करते हैं, एक तो डिले कर देते हैं डिसीज़न लेने में, चाहे राइट है चाहे रॉन्ग है, उसमें डिले कर देते हैं।
जी।
दूसरा फिर डिले करने के बाद डिसीज़न ऐसा ले लेते हैं जो उनको ईजी लगता है, प्रैक्टिकली नहीं सोचते। अभी कोई बच्चा था, उनके पास दो ऑप्शन थे, एक तो ईजी ऑप्शन था और उसमें पीआर का बहुत बहुत ज़्यादा टफ था, एक था जिसमें पीआर का ईजी था पर थोड़ा सा शुरू में एफर्ट चाहिए थे, तो उसने चूज़ किया जो सबसे ईजी वाला था, उसकी अपनी गलती की वजह से, जिसको बोल देते हैं कि प्रोटेक्शन वीज़ा डाल दिया, जिसके लिए एलिजिबल भी नहीं थे।
जी। एफर्ट जी। ओके।
तो ये चीज़ें बहुत समझनी ज़रूरी है। मैं ये हमेशा बोलता हूँ कि आपको प्रैक्टिकली सोचना पड़ेगा, आप इमोशनली नहीं सोच सकते अगर आपको आगे प्रोसीड करना है इस।
जी।
तो ये कॉमन सी मिस्टेक्स है, प्रैक्टिकली ना चीज़ों को इम्प्लीमेंट करना, और सबसे ज़्यादा ऐसे लोगों को सुनना जिनके ऐसे कोई लेना नहीं है। जैसे किसी ने बोला मेरे दोस्त ने ही बोला, मैं हमेशा ही बोलता हूँ अगर आप Success Visa के पास आए हो तो ये चीज़ हमेशा ध्यान में रखें।
जी।
अगर आप हमारे क्लाइंट हो, हम आपको गारंटी देंगे, हमको अगर आपका कोई क्वेश्चन है हम उसका आंसर देंगे।
जी।
अगर आपको कन्फ्यूज़न है और बोल रहा है कि दूसरा बंदा बोल रहा है कि ये चीज़ नहीं होती, हम उनको हमेशा अपॉर्चुनिटी देते हैं कि आप उनको भी साथ में ले आओ ऑफिस में, दोनों के डाउट क्लियर कर देंगे।
जी। जी, जी।
ये चीज़ की हम गारंटी लेते हैं। पर अब लेके आए ना लेके आए वो उनके ऊपर है, हम अब उनको सिर्फ सोल्यूशन ऑफर कर सकते हैं।
जी, वो
जो मेजोरिटी ऑफ हमारे क्लाइंट्स हैं, मैं आपको इस चीज़ की गारंटी देता हूँ कि जो हमारे मेजोरिटी ऑफ क्लाइंट्स हैं उनको हम इस चीज़ की श्योरिटी देते हैं और वो दे आर मोर कॉन्फिडेंट अभी एज़ कम्पेयर टू जो दूसरे क्लाइंट्स होते हैं, चाहे किसी और के होते हैं, तो काफ़ी लोगों के होते होंगे, पर जो हमारे वाले हैं हम ट्राई यही करते हैं कि उनको सारी जो डाउट्स हैं क्लियर हों।
जी। जी।
इसलिए हमने माइग्रेशन की अपॉइंटमेंट्स लास्ट वीक पूरा वीक फ्री रखी थी कि भाई जो अभी आपके डाउट्स हैं आप क्लियर करें उस चीज़ को लेकर।
जी। जी। तो एक चीज़ और मैं थोड़ा-सा बात करना चाहूँ जिसके बारे में, देखिए जब बच्चे नए आते हैं, उनको कुछ नहीं पता होता, वो टोटली जो आस-पास के लोग हैं, उनके फ्रेंड्स हैं या कोई और लोग हैं, उनकी एडवाइस पे डिपेंड करते हैं।
हाँ जी,
तो मुझे लगता है जो बच्चा नया आया है, उसको एक बार माइग्रेशन एजेंट के पास जाके एडवाइस लेनी चाहिए, भाई मैं ये कोर्स कर रहा हूँ, इसमें मुझे क्या फ़ायदा मिल सकता है।
हाँ जी। हम्म,
और आप लोगों से भी एक रिक्वेस्ट है, कोई बच्चा नया आता है, फाइनेंशियली इतना स्ट्रॉन्ग नहीं होता है, तो उसको भी आप थोड़ा कंसेशन दें नए बच्चों को, ताकि वो किसी अफवाहों के चक्कर में ना पड़ के एक पीआर का पाथवे अपना फर्स्ट डे से शुरू कर पाएँ और चीज़ों को कर पाएँ।
हम्म, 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 हम्म,
क्योंकि तकरीबन क्या होता है, जब या तो वीज़ा एक्सटेंड करना हो या टीआर डालनी हो, तब बंदा जाता है माइग्रेशन एजेंट के पास।
हाँ जी,
अदरवाइज़ तो फिर वो पास वाला जो माहौल है उन्हीं की एडवाइस लेता है सारी की सारी वो।
डेफिनेटली डेफिनेटली।
जी।
तो आई थिंक ये एक बहुत कॉमन और बहुत अच्छा क्वेश्चन है।
जी।
जो बच्चे नए आते हैं ना, वो अपने बोल देते हैं साथ वाले कि यहाँ से करवा ले, साथ वाले फोर्स या तो ये करते हैं, या तो उनका अपना एजेंट होता है या उनको कमीशन मिल रहा होता है, जो बेसिक दो रीजंस हैं इसके जाने के लिए।
जी। जी।
अब बात कर लेते हैं जो माइग्रेशन एजेंट्स के पास जाते हैं। अभी हमारे पास कोई क्लाइंट आता है ना, अभी हमने एडमिशन्स किए हैं काफ़ी लास्ट वीक, तो उनमें से मेजोरिटी चाहते हैं कि हमने माइग्रेशन एजेंट से ना पीआर की बात करनी।
जी। जी।
आजकल बच्चे स्मार्ट हो गए, दे पहले दिन से वो पूछना चाहते हैं कि पीआर का कैसे है।
जी। जी।
हमारी जो मेरी अपॉइंटमेंट्स होती हैं माइग्रेशन हमेशा पेड होती हैं, और जो हमारे क्लाइंट्स जिन्होंने हमसे एडमिशन लिया, हम उनको फ्री एक अपॉइंटमेंट एक दे रहे हैं फ्री वाली, ताकि उनके जो डाउट्स हैं वो क्लियर हो जाएँ।
जी। ओके।
अब रीज़न क्या है, हम पेड क्यों रखते हैं? देखो, कोई भी चीज़ अगर हमने पेड रखें तो उसकी ना एक रिस्पेक्ट होती है।
जी।
अगर हम फ्री रखेंगे तो बच्चे भी रिस्पेक्ट नहीं करते, ये एक बिटर ट्रुथ है जो जैसे भी आप बोल दो, क्योंकि हमने मेहनत बहुत की है लाइसेंस लेने के लिए, तो I think we should get that respect as well.
डेफिनेटली। जी सर।
अगर हम फ्री में करेंगे, हमने काफ़ी चीज़ें की हैं पर वो लोग रिस्पेक्ट नहीं करते, हमने ये प्रैक्टिकली चीज़ें इंप्लीमेंट किया।
जी।
पर हाँ, ये बोलूँगा कि अगर आप नए आए हो, सोशल मीडिया पे देख रहे हो, प्रॉब्लम क्या है ना, सोशल मीडिया और गूगल सेम ही चीज़ है, इन्फॉर्मेशन बहुत पड़ी है पर आपको नहीं पता राइट कौन सी है, रॉन्ग कौन सी है।
जी।
तो I always के भाई आप दो तीन बंदों से डिस्कस करो, then find it out कि भाई कौन सी सही है कौन सी नहीं है।
जी। जी। ठीक है सर। तो अभी एक जो मेन सवाल है मेरा, आप एक रजिस्टर्ड migration एजेंट हैं।
हाँ जी,
आप में और जो दूसरे जिनके पास लाइसेंस नहीं है, सपोज कीजिए जो क्या होता है बच्चा आता है, वो पीछे वाले एजेंट के कनेक्शन में रहता है, वो उसको गाइड करता है, तू उसके पास चला जा, तू इसके पास चला जा।
हाँ जी, हाँ जी, हम्म हम्म,
तो उनमें और आप लोगों में क्या फ़र्क है? कैसे बनते हैं migration एजेंट?
ठीक है जी,
कितना जोर लगता है आपका? सिंपल सी बात ही यही है मेन तो, मतलब जैसे डॉक्टर बनने में सालों लग जाते हैं ना, तो कितना जोर लगता है आपका?
हाँ जी। देखो, जोर हर बंदे का डिफरेंट लगता है, पर मेरा तो लिटरली बहुत जोर लगा। मैं मतलब डिप्रेशन से भी हम गुजरे हैं।
जी।
मुझे मैं बहुत क्लोजली उस चीज़ से रिलेट करता हूँ कि डिप्रेशन होना, स्ट्रेस होना, वो उससे गुजर चुका हूँ मैं।
जी।
इस चीज़ की तीन साल लगे मुझे लाइसेंस लेने में।
जी।
अब लाइसेंस की पहले मैं बता देता हूँ लाइसेंस लेते कैसे हैं। एक तो होता है graduate diploma of migration law, आप पढ़ सकते हो, जो बेसिक सा रफ आइडिया। एक साल की फुल टाइम स्टडी होती है, you can do it part time. तो मैंने ढाई साल में पार्ट टाइम की, एक बार मैं फेल भी हुआ था।
जी। जी।
फिर उसके बाद कैपस्टोन का टेस्ट देना था, जो सबसे बड़ा मेन चीज़ है कैपस्टोन को क्लियर करना।
ऑलराइट।
उसमें मैं दो बार फेल हुआ, फिर मैं थर्ड टाइम पे क्लियर किया, बहुत स्मॉल मार्जिन पे किया। अब इसके पीछे ना एक ब्यूटीफुल स्टोरी है। मैंने बोला मैं डिप्रेशन में गुजरा, बहुत स्ट्रेस थी क्योंकि फैमिली हो गया सारा कुछ।
जी।
मेरी wife she is very very supportive honestly. तो उन्होंने मेरे को बोला, मुझे ना गाड़ी पसंद है उसको,
जी।
तो उसने बोला मेरे को ना ये गाड़ी पसंद है, उसका नाम है पोर्श।
जी।
तो मैंने जब मैं दो बार फेल हुआ तो मैंने थर्ड टाइम ठाना कि मैं क्लियर करूँगा, कुछ भी हो जाए, और मेरे को ये गाड़ी बुक करानी है।
जी।
तो अब बिलीव करो मैंने ना जितना लो था मैं सारा खा गया, दिमाग में रख लिया कि पढ़ पढ़ के सारा कुछ, और मैंने थर्ड टाइम पे क्लियर कर दिया।
ऑलराइट।
बिलीव करो जिस दिन क्लियर किया संडे था, मंडे अगले दिन जाके मैं पोर्श बुक करके आया।
जी। नाइस।
अभी वो ग्यारह जुलाई को भी वो निकाल रहे हैं।
ओके।
तो मैं कह रहा चाह रहा हूँ ये कि अगर आपके माइंड में आपके गोल्स हैं उसको अचीव करने के लिए अपना टारगेट सेट करें कि भाई अगर मैं ये करूँगा मैं अपने आप को ये गिफ्ट दूंगा या ये दूंगा। मेरी मोटिवेशन वो है, अगर मेरे को कुछ अचीव करना है तो मैं सोचता हूँ कि मेरे को ये चीज़ लेने के लिए मेरे को पहले ये करना, वो मेरा एक वो है कि मोटिवेशन फैक्टर है।
जी। जी। जी सर।
अभी बात आई जो एजेंट्स नॉन रजिस्टर्ड हैं या रजिस्टर्ड नहीं है।
जी।
देखिए एक Registered Migration Agent होता है, एक होता है एजुकेशन एजेंट वो भी रजिस्टर्ड होता है, एक होता है जो रजिस्टर्ड नहीं होता।
जी।
तो जो एजुकेशन एजेंट है मैं आपको क्लियर कर दूं, वो सिर्फ स्टूडेंट वीज़ा के साथ आपको डील कर सकता है, इसके अलावा किसी और चीज़ से डील नहीं कर सकता। ये चीज़ आप ध्यान में समझें पहले तो।
जी।
अब दूसरी बात है Registered Migration Agent. जो Registered Migration Agent है वो आपको जो आपकी वीज़ा, पीआर, सिटीजनशिप, ए होगी, वो सारा आपको असिस्ट कर सकते हैं शुरू से लेके एंड तक।
जी।
अभी आपको कैसे पता लगेगा कौन सा बंदा रजिस्टर्ड है कौन सा नहीं है?
जी।
अगर आप गूगल पे भरोगे how to find a registered migration agent, आपको हमारा की वेबसाइट पे लेके जाया जाएगा।
जी।
You can search from there. तो I think वो ईजी है, पर वही है कि लैक ऑफ अटेंशन या लैक ऑफ मीडिया या लैक ऑफ इंफॉर्मेशन की वजह से उनको पता नहीं चलता।
ऑलराइट। जी, जी।
पर हाँ, अगर आप सुन रहे हो तो आप ऐसे फाइंड आउट कर सकते हो।
जी सर। तो अभी जो आने वाले टाइम में और क्या मेजर चेंजेस हमें देखने को मिलेंगे immigration के अंदर? ये तो आज तो बहुत कुछ हो गया, लेकिन आने वाले टाइम में बहुत कुछ होगा।
हाँ जी। देखो, जो चेंजेस हैं अभी जो हमें पता है जो आ सकती हैं, एक तो 482 को लेके आएंगी, वो थ्री स्ट्रीम्स का जो मैंने बोला और एक्सपीरियंस की रिक्वायरमेंट वो कम कर देंगे।
जी। जी।
दूसरी आएगी जो पॉइंट बेस्ड सिस्टम है, one eight nine, one ninety four nine, उसके पॉइंट के ऊपर चल रही है।
जी।
ग्रिफ ग्राफिटिन इंस्टीट्यूट करके है, उन्होंने एक रिपोर्ट भी पब्लिश की है, तो उसको लेके काफ़ी चेंजेस आएंगे कि वो पॉइंट्स कैसे एलोकेट किए जाएंगे, पार्टनर के कैसे किए जाएंगे, अगर स्किल्ड पार्टनर है, एज के कैसे किए जाएंगे।
जी। किए जाएंगे। जी।
पर एक चीज़ उन्होंने ये चीज़ ध्यान दी है कि जो आपको ना 189 को छोड़ देना चाहिए, आपको जो स्टेट्स हैं उनके ऊपर फोकस करना चाहिए, ताकि वो अपने हिसाब से ही इनवाइट कर सके जिन ऑक्यूपेशंस की उनको ज़रूरत है।
राइट। जी। जी, जी।
पर ऑफिशियल कंफर्मेशन अभी तक की कोई है नहीं कि क्या चेंजेस आएंगी, वो हमें वेट करना पड़ेगा।
जी। ऑलराइट। तो डिमांड एंड सप्लाई की बात कर रहे हो डेफिनेटली।
डिमांड एंड सप्लाई की बात आप बोल सकते हो, पर ये बोलूँगा अगर आपको पता है नहीं पता चेंजेस क्या आएगी, अगर अपने फील्ड में काम करना स्टार्ट कर दो, ये मेरा सजेशन रहेगा।
जी।
मैटर नहीं करता पॉजिटिव चेंजेस आए या नेगेटिव चेंजेस आए।
जी, क्योंकि गवर्नमेंट भी एक सिस्टम बनाती है, उनको पता होता है कौन-सा बच्चा किस ऑक्यूपेशन में पढ़ रहा है और कितने लोग उस प्रोफेशन से निकलेंगे। पर होता उसका उल्टा है, क्योंकि जो पढ़ाई करता है बंदा उसमें काम नहीं करता, उसके बाद उसका रास्ता खो जाता है।
हाँ जी, बिल्कुल बिल्कुल,
वो अपने रास्ते पे जा नहीं पाता। जब वो सोचता है मैं इसको फॉलो कर लूँ, तब ल- उनको लगता है अब लेट हो गए हैं, अब कुछ और कर लेना चाहिए हमें।
लेट हो गया। हाँ बिल्कुल, ये चीज़ें I think काफ़ी आई हैं।
जी।
देखो गवर्नमेंट भी अपनी जगह रॉन्ग नहीं है।
जी।
जो कोरोना के बाद तो एजुकेशन सिस्टम एक धंधा सा बोल दो, मतलब ये वर्ड यूज़ नहीं करना चाहिए, पर एक बिजनेस ऐसा बन चुका था जो मतलब आपकी Australia की जो रेपुटेशन थी बहुत डाउन हो चुकी थी एजुकेशन सेक्टर में।
जी। जी।
तो काफ़ी चीज़ें ऐसी हुई हैं जहाँ हुई थी, तो इसलिए डिपार्टमेंट ने ये चीज़ें की है।
हाँ जी।
मेरे हिसाब से एक अच्छी चीज़ भी है क्योंकि एक रेपुटेशन मेंटेन करनी किसी कंट्री के एजुकेशन सिस्टम की एक बहुत बड़ी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है उनके ऊपर।
जी। अब कनाडा का देखिए ना, मतलब बहुत ज़्यादा इस टाइम पे क्राउड हो गया वहाँ पे।
हाँ जी।
उन्होंने देखा ही नहीं क्वालिटी का स्टूडेंट है, नहीं है। एकदम से वहाँ पे मतलब भीड़ इतनी बढ़ गई है, बच्चों के पास काम नहीं है, लंबी-लंबी जो लाइनें लगी रहती हैं, कहीं भी आप देख आप देखते होंगे सोशल मीडिया पे भी।
हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल बिल्कुल।
तो शायद Australia ऐसा नहीं करना चाहता है और जो यहाँ पे रह रहे हैं उनको पता है कि Australia करता कैसे है काम।
हाँ जी, बिल्कुल।
डेफिनेटली यहाँ पे ऐसे हालात अभी नहीं आए हैं कि बच्चों को बहुत ज़्यादा परेशानी का सामना करना पड़े।
हाँ जी। देखो क्योंकि Australia का क्या है, देखो Australia और कनाडा का कंपैरिजन होना एक बहुत सी कॉमन सी चीज़ है।
जी।
देखिए कनाडा लोग इसलिए जाते हैं, ईजी है, Australia ईजी क्यों नहीं है?
जी।
क्योंकि because they focus मेरे हिसाब से ऑन क्वालिटी क्वालिटी के ऊपर उनका ज़्यादा फोकस है एज़ कंपेयर टू क्वांटिटी तो यही डिफरेंस हम देख सकते हैं जो क्राइम है या हिस्ट्री या सारा कुछ आप देखते हो सेफ्टी के प्रोस्पेक्टिव से आपको पता है Australia इज़ वेरी सेफ़ पर अब जो ये चीज़ें हैं ये टेम्परेरी हैं परमानेंट कुछ नहीं होता ये चीज़ भी ध्यान में रखें चीज़ें अच्छी आएंगी।
जी। जी। जी, जी, जी। हाँ जी। मतलब ज़्यादा डिप्रेस होने की ज़रूरत नहीं है, अच्छी चीज़ें भी होंगी।
डिप्रेस देखो पता क्या चीज़ है जो ये चेंजेस आई है ना कईयों के लिए अच्छी होती हैं कईयों के लिए बुरी होती हैं।
हाँ जी।
अब जो फील्ड में काम कर रहे हैं उनको दो जगह एक साल वेट करना पड़ेगा। जो काम नहीं कर रहे उनके लिए टफ है।
जी।
आप समझ रहे हो?
हाँ जी।
तो डिपेंड करता है किस ऑडियंस के लिए पॉजिटिव है किस ऑडियंस के लिए नेगेटिव है।
जी, जी, जी।
पर ओवरऑल अगर अपने फील्ड में काम कर रहे हो या करोगे आपका फ्यूचर ब्राइट है आप ये बोल सकते हो।
जी, जी, ठीक है सर। तो चलिए सर आज के लिए काफ़ी है, आपसे काफ़ी इन्फॉर्मेशन हमने ली है। अब हम बात करेंगे सक्सेस स्टोरीज़ की, जो आपने लोगों को खुशियाँ दी हैं, किसी को पीआर दिलवाई है, किसी को वीज़ा दिलवाया, वर्क परमिट दिलवाया।
ठीक है जी।
तो कुछ ऐसे लोग हैं जिनको आप याद करना चाहते हैं, ऐसे फंसे हुए केसेस हैं जिनके ऊपर आपने काम किया और होपफुली आपके हाथ से वो सारे काम बन गए।
हम्म। देखिए केसेस ऐसे ऐसे बहुत हैं पर जो कुछ आपके नज़दीक हो जाते हैं।
जी।
ये मैं एक केस था जब मेरा ये लाइसेंस आने से पहले मैं एजुकेशन एजेंट था तो मैं किसी बच्चे की हेल्प कर रहा था उनको डिपेंडेंट वीज़ा उनके तीन रिफ्यूज़ल पहले आ चुके थे।
जी। जी।
तो मेरे पास वो बच्चा आया कह रहा है यार अभी मेरे को ये सर मेरे को रेफ़र किया आप करवा दो। मैं कहा चलो ठीक है कर लेते हैं। उनका वीज़ा उनकी वाइफ का वीज़ा आ गया।
जी।
नहीं वाइफ का वीज़ा सॉरी फ़र्स्ट टाइम रिफ्यूज़ हो गया हमारे थ्रू क्योंकि उसमें कुछ मिस्टेक थी या कुछ रीज़न था देन वी जस्टिफाइड दोबारा डाला साथ साथ फिर वीज़ा आ गया दो दिन में।
ओके। जी। जी।
और वो स्टोरी इसलिए हमारे लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि उसके बाद हमें उस बंदे से काम बहुत मिला।
जी।
तो आप एक अटैचमेंट हो जाती है, हमारे काम भी उनसे हम करवाते हैं, वो भी हमारे करते हैं तो एक वो एक नज़दीक है क्योंकि उससे हमारे बॉन्ड बने हैं काफ़ी।
जी, जी। जी। जी।
अब जो दूसरा केस है कि मेरे पास बच्चा आया कि सर मुझे एडमिशन लेनी है, लाइसेंस लेने के बाद की बात है तो वो बोला कि मेरे को एडमिशन लेनी है।
जी।
मैंने पूछा कि तुमने बैचलर्स या कुछ कैसा किया तो उन्होंने की थी B Tech bachelor computer science.
जी। okay.
मुझे पता नहीं आप लोगों को पता है नहीं, पर आपकी बी टेक की जो स्किल असेसमेंट हो सकती है, एक्सपीरियंस हो ना हो, बिना एक्सपीरियंस के हो जाती है।
जी।
तो हमने वो करवा दी।
जी।
उसकी किस्मत इतनी अच्छी थी बोल दो, या टाइम इतना अच्छा था, उसको एक हफ्ते में वन नाइन्टी का इनवाइट आ गया न्यू साउथ वेल का। उसको ना तो स्टडी लेनी पड़ी, कुछ नहीं करना पड़ा।
ओके।
तो he is P R after that उसने भाई इतने बच्चे हमें बोले कि सर ये करवाओ करवाओ, क्योंकि आपके पास अपॉर्चुनिटी होती है।
जी, जी, जी। जी।
अब ये रीज़न इसका ये है क्योंकि मैंने भी बी टेक की हुई थी, मुझे किसी ने बताया नहीं था, मैंने सेम डिग्री की हुई थी, पर उसने सेम की थी, फिर उसका हो गया।
ओके। हाँ जी, हाँ जी। बिल्कुल। जी।
तो ऐसे काफ़ी चीज़ें थी जो मेरे पर्सनल मेरे साथ भी रिलेटेड थी, मुझे नहीं पता, अगर पता तो हम हम भी डालते, मास्टर्स ना करते शायद, या पहले डाल देते।
जी। डेफ़िनेटली। जी, बिल्कुल।
तो ऐसे काफ़ी केसेस हैं।
तो migration agent के हाथ में बहुत कुछ होता है। अच्छे से प्रोफाइल को इवैल्यूएट करे और सही रास्ते पे बच्चे को डाले।
हाँ जी। डेफिनेटली।
अगर वो घुमाता रहेगा तो बच्चा कहीं जाएगा नहीं।
हाँ जी।
और जैसे आपको टाइम पे पता चल जाता बीटेक की डिग्री के बारे में, तो आप शायद डायरेक्ट पीआर डाल सकते थे बहुत टाइम पहले।
हाँ जी। डेफिनेटली सर, डेफिनेटली।
बहुत सारा स्ट्रगल का जो आपका पीरियड है वो बच जाता।
हाँ जी।
पर आई थिंक वो देखो जो होता है लाइफ में वो अच्छे के लिए होता है मेरे हिसाब से।
जी।
अगर स्ट्रगल ना होती शायद मैं यहाँ पे ना होता आज, ठीक है?
बिल्कुल।
तो पर हाँ, जो मैंने स्ट्रगल से सीखा मैं चाहता हूँ कि वो दूसरों पे इम्प्लीमेंट करना या उनको बेनिफिट हो, that's a plus point, right?
जी। Right.
अभी हमारे पास काफ़ी बच्चे आते हैं कि ये करना है, वो करना है, तो आई थिंक आपका एक्सपीरियंस से अगर किसी का बेनिफिट हो रहा है या किसी का फ़ायदा हो रहा है, तो हमारा होता है कि वैल्यू हमारी बढ़ गई।
जी।
अब बात आई राइट इन्फॉर्मेशन की, मेरी कल अपॉइंटमेंट थी किसी के साथ संडे को, तो उन्होंने मेरे को बोला कि सर कौन सी स्टेट बेटर है?
जी। जी।
मैं कहा यार अभी स्टेट का एलोकेशन कुछ आया नहीं अभी।
बिल्कुल।
वो कहते फिर भी बता दो। मैं कहा आपको बता दूंगा वो रॉन्ग हो जाएगा क्योंकि हमें पता नहीं अभी कुछ है। मैं आप मेरे कहने पे कहीं मूव कर जाओ, कल को रूल ऐसे आ जाए कि आपके फेवर में ना हो, तो आप बोलोगे ऐसे कैसे हो गया?
जी।
मैं कहा यार अभी आप फोर्स मत क्या करो, अगर आप देखो जो चीज़ प्रैक्टिकली पॉसिबल है वी विल डिस्कस ओनली.
हाँ जी।
तो उन्होंने बोला कि इसलिए हम आपके पास आते हैं क्योंकि आप हमें बता देते हो। ऐसे काफ़ी एजेंट्स हैं जो बता देते हैं, ऐसा कुछ नहीं है, बहुत सारे हैं। अब मेजोरिटी आई थिंक करती हैं, ऐसा कुछ नहीं होता, कोई इंटेंशनली नहीं करना चाहता।
जी।
आई थिंक वो सिचुएशन की बात होती है कि आप सिचुएशन को कैसे हैंडल करते हो, लाइसेंस के ऊपर वो ज़्यादा मैटर करता है, क्योंकि वो आपकी एक मेंटेलिटी होती है या आपकी एक नेचर होती है जो आप कैसे नहीं ले सकते, वो आपकी खुद की नेचुरल है।
जी। बिल्कुल। बिल्कुल।
तो मेरा ये मानना है कि मेरे से कोई पूछेगा, मैं उनको हमेशा ये बोलता हूँ कि जो सच है, जब मैं चाहता हूँ कि ट्रांसपेरेंसी रहे रादर देन कि उनको घुमाना।
जी।
अब घुमाने की बात आपने की, ये टाइम था पहले का, अभी चीज़ें चेंज हो चुकी हैं कि सोशल मीडिया की पावर ने बहुत चीज़ें चेंज कर दी।
बिल्कुल। ओके।
घुमाने वाला काम अभी नहीं है, घुमाने वाले अभी पीआर के ऊपर चल चुके हैं, पर जो अभी नए आ रहे हैं वो घूमना नहीं चाहते, उनको पता है।
जी। ओके। अब सोशल मीडिया की वजह से काफ़ी जो जानकारी है घूमती रहती है।
हाँ जी,
सही चीज़ें आखिरकार पता लग जाती हैं लोगों को, भई सही क्या है, गलत क्या है।
हाँ जी, हाँ जी, डेफिनेटली।
जी सर। चलिए सर काफ़ी बातें हो गई इसके बारे में। अभी फाइनल एडवाइस क्या है आपकी लोगों के लिए जो अभी आ रहे हैं पीछे से और जो यहाँ पे मौजूद हैं इस वक्त? तीनों की बात कर लें, जो आएँगे, जिन्होंने स्टडी वीज़ा डाल दिया है और जो 485 पे हैं।
ठीक है जी। हम्म, ठीक है। देखो एडवाइस मेरी हमेशा ये रहती है, देखो यार जो सिंपल सी बेसिक है, मैटर नहीं करता कोई भी है, मैटर ये करता है आप प्रैक्टिकली सोचें, रूल्स के हिसाब से चलें।
जी।
मैं क्या कहता हूँ मैटर नहीं करता, कोई सामने वाला क्या कहता है मैटर नहीं करता, मैटर करता है डिमांड एंड सप्लाई और प्रैक्टिकली चीज़ें क्या कहती हैं। अभी कई कोर्स होते हैं कंस्ट्रक्शन के रिलेटेड, बोलते हैं कि सर आप ये क्यों रेफर कर रहे हो, उसने बोला नहीं आएगा।
जी।
मैं कहा यार वो डिपेंड करता है कौन सी स्टेट में हो। वेस्टर्न Australia की बात की, construction is first priority for them.
जी, जी, जी। Alright.
New South के लिए शायद ना हो, तो वो स्टेट टू स्टेट वो चीज़ें वेरी करती हैं।
बिल्कुल।
मैं उनको बोलता हूँ, मैं कहा आप उनकी विश्वास ना करो, मेरा ना करो, आप ये देखो जो वेस्टर्न Australia आपको सब्सिडी प्रोग्राम के थ्रू टेन थाउजेंड डॉलर दे रही है इसमें कंस्ट्रक्शन में।
जी। जी। कंस्ट्रक्शन।
मैं कहा वो पागल तो होंगे नहीं, दे रहे होंगे, डिमांड की बात है ना।
जी।
तो मैं कहा तो ये चीज़ें प्रैक्टिकली समझना बहुत ज़रूरी होता है। कई बार क्या होता है ना, बच्चे फॉलो करते हैं सोशल मीडिया पर, लोगों को वो ब्लाइंडली फॉलो करने लग जाते हैं।
जी। ऑलराइट।
ब्लाइंडली ना करें, प्रैक्टिकली करें, क्योंकि वो चीज़ें फिर एक लिमिट क्रॉस कर जाती हैं। हमने काफ़ी देखे हैं, वो बोलते हैं हमें, हमारे मेरे ऊपर जो मैं समझता हूँ एक बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है, क्योंकि मेरे पास काफ़ी बच्चे आते हैं दूसरी स्टेट से भी कि सर हमने आपकी वीडियो देखी, तो एक रिस्पॉन्सिबिलिटी कैरी ऑन करना एक बहुत बड़ा टास्क होता है।
जी। जी। जी।
तो मेरी जो सजेशन यही रहेगा, सोचें तो प्रैक्टिकली सोचें। अगर आप पीआर का सोचने जा रहे हो तो पहले ये पूछे पीआर कैसे होगी, कितने टाइम में होगी, आप ये कोर्स क्यों सजेस्ट करो, क्रॉस क्वेश्चनिंग मेरा मतलब। अगर आपको सबका आंसर मिल गया गुड, नहीं मिला then discuss with someone else as well, तो कोई नुकसान नहीं है अपने को, ये चीज़ें हैं।
जी। जी, मतलब डिफरेंट ओपिनियंस के बारे में भी बंदे को सोच लेना चाहिए।
डिफरेंट, हाँ डेफिनेटली डिफरेंट ओपिनियंस के बारे में अगर मैं चाहता हूँ, अगर आपको हम पे ट्रस्ट नहीं है, आप पाँच बंदों से पहले डिस्कस करके आए, फिर हमारे पास लास्ट में आए, अगर सेटिस्फाई ना हुए तो चले जाएँ, कोई चक्कर नहीं, अगर है देन प्रोसीड विद अस।
बिल्कुल। जी। जी।
तो मैं ये चीज़ होता है कि आप पूरे क्वेश्चंस लेके आए, मेरे को मज़ा तभी आता है क्योंकि हमें काफ़ी बार बच्चे सिखा के जाते हैं।
प्रोसीड। जी। ओके।
मैं काफ़ी बार सीखता हूँ, कोई ऐसा क्वेश्चन पूछ लेते हैं जो हमारे दिमाग में नहीं आया, तो वो एक हम बाउंड्रीज जो अपनी क्रॉस कर देते हैं।
जी। बिल्कुल। जी।
और ऊपर से अभी जो हमारा अभी ऑफिस है पैरामेटा में है, मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि जो दूसरा ऑफिस हमारा आ रहा है वो आ रहा है टुंगेबी में, इस मंथ में आ जाएगा, थर्टी यूरिलिया स्ट्रीट पे, रोड पे है।
जी। ओके।
तो अभी का करंट ऑफिस है two fifty one Church Street Parramatta, काफ़ी लोगों को पता है, जिनको नहीं पता हमारा टुंगेबी में आ रहा है।
जी।
और इसी मंथ हमारे ऊपर लॉयर्स भी स्टार्ट कर रहे हैं हमारे साथ काम, तो we are expanding our services as well, तो कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है।
जी, तो इंडिया में भी ऑपरेट कर रहे हैं आप?
हाँ जी, इंडिया में हमारे दो ऑफिस हैं, एक है कुरुक्षेत्रा में हरियाणा में, एक पंजाब में लहरागागा में, जो मेरा ही टाउन है।
ओके।
और ऑफ शोर में थोड़ा सा अभी जो हमारी ब्रांचेज है वो कनाडा यूके का भी करती हैं ऑफ शोर के बारे।
होम टाउन आपका। जी। ठीक है सर, तो आपको कॉन्टैक्ट कैसे करें?
देखो, आप हमें कॉन्टैक्ट हमारी टीम को कर सकते हैं, या तो हमारी वेबसाइट पे जा सकते हैं W W dot success visa dot com dot A U, या हमारी टीम को कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। नंबर जो डिटेल्स हैं आप या तो गूगल पे भरोगे Success Visa आपको एक ही मिलेगा, या आप इस वीडियो के दौरान आपको मिल जाएगी जो भी इंफॉर्मेशन आपको चाहिए।
जी, ठीक है सर। तो आज का डिस्कशन सर काफ़ी अच्छा रहा होगा, उम्मीद करते हैं काफ़ी लोगों के काम आएगा।
डेफिनेटली ये देखो क्वेश्चंस आपने बहुत बेसिक और बहुत प्यारे क्वेश्चंस पूछे हैं जो आई थिंक सबके, मेरे सुबह कॉफ़ी लेने गया, मेरे को किसी ने यही क्वेश्चन पूछा, मैं कहा ब्रो तेरे को आंसर आज नहीं दूंगा, मैं जा रहा हूँ पॉडकास्ट में, मैं कहा वो देख लेना आपको आंसर मिल जाएगा, क्योंकि बहुत बेसिक क्वेश्चंस ऐसे आ रहे हैं और बहुत प्यारे क्वेश्चंस हैं कि जिससे मेजोरिटी बच्चों के जो डाउट्स हैं क्लियर हो जाएंगे।
ऑलराइट। ओके। जी, जी, सर।
और आपसे बात करके मुझे बहुत अच्छा लगा, मेरा पहला पॉडकास्ट था तो एक it was really really nice experience.
जी सर। देखिए, आप हमारे आज पॉडकास्ट के पहले गेस्ट हैं, हम ऑन एयर होने जा रहे हैं आज आपके एपिसोड से। तो मैंने आपको मेल भी भेजी थी कि sir you will be our first guest in show.
हाँ जी, हाँ जी,
तो पहले रजिस्टर्ड माइग्रेशन एजेंट है, आपको हमेशा याद रखा जाएगा। तो उम्मीद करेंगे आप दोबारा भी हमारे साथ शो में आएंगे, क्योंकि मैटर तो चेंज होते रहते हैं टाइम टू टाइम, कुछ ना कुछ फिर रूल आएगा, कुछ ना कुछ और भी होगा।
ठीक है, हाँ जी,
इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें हैं जिनके बारे में हम बात करेंगे, डिस्कस करेंगे किसी और एपिसोड में आपके साथ।
हाँ जी, डेफिनेटली सर, डेफिनेटली
जी sir, thank you so much for joining us. बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका।
सर. ये आई थिंक एक हैंड टू हैंड वाली बात है, एक हाथ कभी आगे नहीं जाता, दूसरे को मीट करना जरूरी होता है।
जी। जी। जी।
I think I really want to thank you IMMICAST के उन्होंने मुझे इनवाइट किया और ये अपॉर्चुनिटी दी।
जी सर।
देखो हर बंदा कहीं ना कहीं से स्टार्ट करता है, आपका स्टार्ट था।
जी।
I wish you the good luck कि आपका फ्यूचर में सारा कुछ होता रहेगा।
जी sir, thank you so much sir, have a good one.
ठीक है, thank you, you too sir.